Hello everyone, welcome back to my channel. मेरा नाम पीयूष बंसल है। आज की इस वीडियो में हम आंध्र प्रदेश पोस्टल डिपार्टमेंट के कुछ रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन आया है, उसी के बारे में देखने वाले हैं। तो GDS recruitment 2021 ऑलरेडी इनका आ चुका है, that is for the Gram Dak Seva. इसमें काफ़ी सारी पोस्ट हैं, काफ़ी सारी वैकेंसीज हैं, तो उसी को लेके हम कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देखने वाले हैं कि क्या आपकी इंपॉर्टेंट डेट्स रहेंगी, वैकेंसीज क्या रहें, सैलरी और एप्लीकेशन फ़ीस क्या रहेगी, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कौन इस पोजीशन के लिए अप्लाई कर सकता है, कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं और सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगी। आपने अप्लाई कर दिया, सिलेक्शन प्रोसेस इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको इसमें ना कोई एग्जाम देना है, ना ही कोई आपका इंटरव्यू रहेगा, सीधी भर्ती है इसके लिए। तो सबसे अच्छी चीज़ है आपको जानना कि इसमें सिलेक्शन क्राइटेरिया किस बेस पर रहेगा। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करता हूं तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी इनके 27 जनवरी से स्टार्ट हो चुके हैं। लास्ट डेट है, अंतिम तिथि अगर हम जानना चाहते हैं अप्लाई करने के लिए तो वो 26 फरवरी है। 26 फरवरी तक आप अपनी एप्लीकेशन को सबमिट कर सकते हैं। वैकेंसीज की बात करता हूं तो ये तीन पोजीशन के लिए, तीन पोस्ट के लिए इनकी टोटल वैकेंसीज बाईस सौ छियानवे, two two nine six total vacancies available हैं। पोस्ट की बात करते हैं तो branch post master, assistant branch post master और थर्ड आती है इनकी डाक सेवा। अगर सैलरी स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो ब्रांच पोस्ट मास्टर की जो सैलरी रहेगी वो अप्रॉक्सीमेटली 12,000 से 14,500 के आसपास रहेगी और डाक सेवा और एबीपीएम की अगर बात करते हैं तो 10 से 12,000 के बीच में सैलरी रहेगी। एप्लीकेशन फीस इनकी 100 रहेगी। अगर एग्जेम्प्टेड कैंडिडेट्स हैं तो उनके लिए कोई फीस चार्ज नहीं होगी और एग्जेम्प्टेड कैंडिडेट में सारे फीमेल, ट्रांस वुमेन कैंडिडेट और सारे पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए फीस एग्जेम्प्टेड है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कोई भी 10वीं क्लास का बच्चा पासिंग मार्क्स के साथ अगर उसके पास सर्टिफिकेट है तो वो इस पोजीशन के लिए अप्लाई कर सकता है। क्लियरली लिखा हुआ है यहाँ पर कि secondary school examination that is 10th class pass certificate of 10th standard with passing marks, only passing marks इन्हें चाहिए। अगर आपने वो है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। थोड़ी बहुत कंप्यूटर नॉलेज है तो वो और आपके लिए अच्छी बात है, अदरवाइज उसका एज सच कोई वेटेज नहीं है। एज लिमिट की बात करते हैं तो मिनिमम 80 टू 40 ईयर्स की आपकी एज लिमिट का क्राइटेरिया है। 18 साल से 40 साल के कोई भी बंदे हैं इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। एज रिलैक्सेशन के लिए मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहां से आप एज रिलैक्सेशन की डिटेल्ड फॉर्म में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। How to apply, first आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा इनका ऑनलाइन। आप रजिस्ट्रेशन जैसे ही करते हैं फिर आपका फीस पेमेंट हो जाएगा इनके ऑनलाइन मोड से ही, बैंक अकाउंट या किसी भी मोड से आप पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट को हो सकता है कभी बार कभी टाइम के 72 आवर्स लगते हैं फॉर द सेटलमेंट के लिए, तो आप उतना वेट कीजिएगा। इसीलिए मैं बोल रहा था कि आपको थोड़ा जल्दी अप्लाई कीजिएगा इसके लिए। थर्ड, फिर आप अप्लाई ऑनलाइन मतलब एप्लीकेशन आप ऑनलाइन फिल करेंगे, डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करेंगे, अपनी पोस्ट प्रेफरेंस को सबमिट करेंगे and then take the print out of that application form. तो ये ही सारी प्रोसेस अगर आप फिल कर देंगे तो आपके एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगी।
सिलेक्शन प्रोसेस के इनका इंटरव्यू नहीं है, कोई एग्ज़ाम नहीं है, तो ये किस बेस पर सिलेक्ट करेंगे? ये सिर्फ आपको टेंथ के एग्जामिनेशन या स्कोर के बेसिस पर सिलेक्ट करेंगे। अगर आपने कोई हायर एजुकेशन की है, अच्छे से सुन लें, अगर आपने कुछ हायर एजुकेशन की है तो उससे उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपको सिर्फ टेंथ के मार्क्स के बेसिस पर ही आपको जज किया जाएगा, उसी के बेसिस पर ही आपका सिलेक्शन होगा फॉर द पोस्टल डिपार्टमेंट और फॉर द वेरियस पोस्ट, जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करते हैं। तो सिंपल टेंथ हो आपके पास तो आप अप्लाई कीजिए। अप्लाई करने के बाद अगर आप वो फाइनलाइज करते हैं आपके सिलेक्शन को तो आपको उसके लिए इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। तो ये बहुत सिंपल सा प्रोसीजर है। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही गाइस। आपको इसकी, आप इसके लिए जितना जल्दी अप्लाई करेंगे वो आपके लिए बेनिफिट रहेगा। तो अप्लाई कीजिए। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है, इससे रिलेटेड कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you for watching this video guys.